जनपद बहराइच में अपनी मांगों को लेकर अनिश्चितकालीन धरने पर बैठे उत्तर प्रदेश विद्युत कर्मचारी संघ के चार सौ से अधिक विद्युत कर्मियों ने कार्य बहिष्कार पर हड़ताल शुरू कर दी है। धरने पर बैठे संविदा कर्मियों की मांग है कि विभाग ने से उन्हें तीन महीने से वेतन नहीं मिला है, जबकि दो हज़ार नौ से ई पी एफ के नाम पर काटा गया पैसा भी किसी विद्युत कर्मी को नहीं मिला है और न ही किसी को कोई जानकारी दी जा रही है, जिससे विद्युत कर्मियों में खासा आक्रोश पनप रहा है। धरने पर बैठे संविदा कर्मियों का कहना है कि जब उन्हें वेतन नहीं मिलता तब तक उनका प्रदर्शन जारी रहेगा। विद्युत कर्मियों के धरने पे जिले में बिजली की किल्लत बढ़ गई है। लाइन फॉल्ट होने के बाद अब कैसे सही हो, ये सबसे बड़ा सवाल पैदा हो गया है। धरने पर बैठे संविदा कर्मियों की माने तो उन्हें पिछले तीन महीने से वेतन नहीं मिला है, जिससे उनका परिवार भुखमरी के कगार पर पहुंच गया है, जबकि उनके खाते से काटा गया ई पी एफ पिछले दो हज़ार नौ से नहीं मिला है और ना ही उसकी कोई जानकारी उन्हें दी गई है। इस मामले पर जनपद के उच्च अधिकारी भी केवल सांत्वना देने का प्रयास करते हैं, लेकिन सही रास्ता नहीं निकलता, जबकि अब भी संविदा कर्मी आर पार की लड़ाई छेड़ते हुए अपने हक की लड़ाई को उतर चुके हैं। इस मामले पर जनपद के अधिशासी अभियंता आरिफ मोहम्मद का कहना है कि संविदा कर्मियों की मांगों को ध्यान में रखा गया है और इसका जल्द ही निराकरण किया जाएगा।
पैसा हड़प चुके हैं।
सर, वर्ष दो हज़ार नौ से लेकर जो अब तक हम लोगों के वेतन से ई पी एफ के मद में कटौती की गई उसका हिसाब नहीं मिला, तो हम तो यही समझेंगे कि वो गबन है। संविदाकार और अधिकारी जो भी हों उसका हिसाब हमें नहीं दे रहे हैं, तो हम तो यही समझेंगे गबन है और खा चुके हैं। जब तक हमें हिसाब नहीं मिलता।
ये जी, ये आपका जो धरना है ये कब तक चलेगा?
हमारा ये धरना अनिश्चितकालीन के लिए कार्य बहिष्कार के रूप में धरना चल रहा है। पूरे जिले से कर्मचारी इकट्ठा हुए हैं। कल ये और व्यापक किया जाएगा और परसों जुलूस निकालकर डी एम साहब को ज्ञापन दिया जाएगा। और हमारी समस्या का तब भी निदान नहीं होता है तो हम लोग हड़ताल पर जाएंगे। हम लोग आज अपनी पिछले उन्नीस वर्ष दो हज़ार नौ से लेकर के और अब तक हमारे वेतन से जो ई पी एफ की कटौती की गई है उसके हिसाब को लेकर के आज हम लोग एकत्रित हुए हैं। दूसरा, हम लोगों का माह अप्रैल और माह मई का वेतन बकाया है। ईद का महीना चल रहा है, आने वाले समय में ईद है। कर्मचारियों को अभी वेतन भुगतान हुआ नहीं है। हर कर्मचारी आर्थिक तंगी से जूझ रहा है। और सबसे मुख्य मुद्दा ई पी एफ का, पिछले नौ वर्षों में कई संविदाकार बदले गए, कई अधिकारी बदले गए और इस बीच में प्रबंधन से कई बार वार्ता भी हुई, लेकिन ई पी एफ की समस्या का समाधान नहीं हुआ। और प्रत्येक कर्मचारी का लगभग सोलह सौ से लेकर बाईस सौ रुपये का कटता है और उसका हिसाब नहीं मिल रहा है। ये प्रति मंथ का हिसाब है और इतने पैसे का लेखा जोखा अभी तक न दिए जाने से हर कर्मचारी के अंदर रोष है और इसी को लेकर के आज हम लोग एकत्रित हुए हैं। और जब तक हमारी मांग पूरी नहीं होगी, हमें ई पी एफ का पासबुक मिल नहीं जाएगा, हम लोग कार्य बहिष्कार पे निरंतर रहेंगे।
धरना ये हमारे जो उच्च अधिकारी हैं ये आयोजित करवाते हैं। हम लोग धरना नहीं करना चाहते, हमको समय पे वेतन दे दो, हमारा ई पी एफ कहाँ है बता दो। धरना करने का कोई मकसद ही नहीं। हमारे बच्चे भूखमरी के कगार पर खड़े हुए हैं, हम मजदूर हैं, सरकारी कर्मचारी नहीं कि हमारा वेतन फिक्स से मिल रहा है। हमारा जो वेतन हमको दे दिया जाए, हम धरना प्रदर्शन करें नहीं। धरना प्रदर्शन करने का कोई मतलब नहीं है। और ई पी एफ का लेखा जोखा जब तक नहीं बताएंगे यह धरना प्रदर्शन ऐसे चलता रहेगा। और अब की ये उग्र धरना प्रदर्शन होगा, ये फाइनल धरना प्रदर्शन है। उन्नीस सौ बासठ से धरना प्रदर्शन कर रहे हैं, समस्या हमारी ज्यों की त्यों बनी हुई है। और दो हज़ार नौ से यहाँ संविदा शुरू हुआ, तो संविदा का ई पी एफ आखिर कहाँ गया बताने में आपको क्या तकलीफ है? भाई आप उच्च अधिकारी हो, जिससे भी कहोगे वो बता देगा। कोई आदमी आपको बता ये नहीं कहेगा कि हम आपको नहीं बताएंगे, आप पूछो तो भाई। हमारी समस्या आप पूछने नहीं है। सुबह से हम यहाँ चिल्ला रहे हैं, भूखे प्यासे बैठे हुए हैं। किस लिए चिल्ला रहे हैं? कि हमारा परिवार तो चले कम से कम। ऐसी मजदूरी करने से क्या फायदा जो हमारे बच्चे भूखे मर जाएं।
क्या इस संबंध में इससे पहले आपने किसी अपने उच्च अधिकारियों से बात की?
दो हज़ार नौ से वार्ता कर रहे हैं, सिर्फ वार्ता।
आश्वासन खाली देते हैं।
आश्वासन दे देते, हम मान लेते हैं कि हमारे अधिकारी हैं। अभी पिछले पिछले महीने इन्होंने बीस दिन का टाइम लिया था, पंद्रह दिन का मांगा था, लेकिन बीस दिन का दे दिया गया। आज एक महीने से ऊपर हो गया, फिर वही।
क्या उत्तर प्रदेश के।
मुख्य रूप से इनकी शिकायत संविदाकार से है और संविदाकार से ई पी एफ लेखा पर्ची जो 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 होती है उसके लिए वो मांग कर रहे हैं। इस संबंध में संविदा कर्मकार से बात भी हुई है, उसने अवगत कराया है कि वो सारे पैसे को जमा कर रखा है और हर आदमी स्वतः जो है अपना मोबाइल नंबर और आधार कार्ड सिस्टम पे डाउन अपलोड करके वो अपना पी पी एफ के संबंध में विवरण प्राप्त कर सकता है और उसके एक दिन बाद उसका लेखा वो पासबुक है वो भी उसको मिल सकती है। ऐसा उसने मुझे अवगत कराया है और ऐसा पिछली मीटिंग में भी उसने कहा था उसने। और इस संबंध में मैंने भी जो है अभी अपने एस सी साहब से बात करी है और हम लोग इस पर चर्चा कर रहे हैं कि हम लोग इस विवरण पे ध्यान पूरा संज्ञान में लेकर के देख लेंगे। अगर वो सही बात है कि अगर वो ऑलरेडी जमा है और सब लेखा पर मिल जा रही है, अदरवाइज हम लोगों ने तय किया कि।
next nine news के लिए बहराइच से गौरव पाटवा की रिपोर्ट।